राम मंदिर के मुद्दे पर जब विश्व हिंदू परिषद यानी VHP के पूर्व अध्यक्ष PRAVEEN TOGADIA ने बगावत का बिगुल बजाया तो VHP ने 53 साल के इतिहास में पहली बार चुनाव करवाकर अपना अध्यक्ष चुन लिया और तोगड़िया को बाहर का रास्ता दिखा दिया। लेकिन इसके बाद भी बीजेपी की मुश्किलें खत्म होने का नाम नहीं ले रही हैं, क्योंकि नए अध्यक्ष ने भी राम नाम जपना शुरू कर दिया है। जी हां, विश्व हिंदू परिषद के नए अध्यक्ष विष्णु सदाशिव कोकजे ने साफ कर दिया है कि व्यक्तियों के बदलने से VHP का एजेंडा नहीं बदलता, राम मंदिर जहां था वहीं बनकर रहेगा।
2014 में मोदी सरकार ने वैसे तो जनता के सामने वादों की लंबी चौड़ी फहरिस्त लगाई थी, लेकिन मुख्य मुद्दा राम मंदिर ही था। बीजेपी ने नारा लगाया था, जब अब सत्ता में आएंगे तो राम मंदिर बनवाएंगे। यहां तक कहा गया था कि एक साल में ही निर्माण कार्य शुरू हो जाएगा, लेकिन 4 साल बीत गए हैं, निर्माण की जगह सिर्फ सियासत ही है, जिसे लेकर अब बीजेपी के अपने ही पूछ रहे हैं कि क्या हुआ तेरा वादा। यही सवाल पूछकर BHP के पूर्व अध्यक्ष PRAVEEN TOGADIA ने बगावत का बिगुल बजाया था, जिसके बाद उन पर गाज गिराई गई। लेकिन अब नए अध्यक्ष ने भी राम नाम जपना शुरू कर दिया है। विश्व हिंदू परिषद के नए अध्यक्ष चुने गए विष्णु सदाशिव कोकजे ने कहा कि व्यक्तियों के बदलने से BHP का एजेंडा नहीं बदलता। BHP का जो एजेंडा पहले से है वही आगे भी रहेगा। अयोध्या में भव्य राम मंदिर का निर्माण, गौरक्षा और गौरवशाली हिंदू समाज का एकीकरण ही हमारा मुख्य लक्ष्य है और उसे पूरा करके रहेंगे। उन्होंने कहा कि राम मंदिर का निर्माण चाहे न्यायालय के आदेश से हो या फिर संसदीय कानून से, BHP का संकल्प है कि मंदिर उसी रूप में बनेगा जिस रूप में राम भक्तों ने अपने दिल में संजो कर रखा है। अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण जल्द होकर रहेगा। राम मंदिर को लेकर BHP का ये दबाव बीजेपी की मुश्किलें बढ़ा सकता है, तो देखना होगा कि पार्टी इन सुरों को कैसे शांत करती है। DB Live की रिपोर्ट।